कि यह अंदकार क्यों है ताथ्री आओ विदुर आओ प्रणाम ताथ्री क्या इस युग में लंबी आयू का आशिरवात लेना चाहोगे पुत्र बड़ों से हाशिरवात मिले या शाप प्रणाम करके उसे स्वीकार करना चोटों का करतब है किन्तों आपके कक्ष में अंदकार क्यों है ताथ्री यह मेरे भीतर का अंदकार है पुत्र जो बाहर चलक आया है पेरे निकट ना आया करो पुत्र पेरे निकट ना आया करो नहीं तो यह अंदकार मेरा तुम्हारी श्वेत विचारधारा को भी काला करतेगा तुम हस्तिनापुर के वर्तमान के रखवाले हो वितुर उसकी रक्षा करो साहिता करो उसकी जिस वर्तमान का सूरी अस्त होने वाला हो ताथ्री उसकी रक्षा उसकी साहिता इतने निर्दई शब्तों का प्रियोग ना करो पुत्र इस सूरी को डूबने से रोको जिस सूरी को तैरनना आता हो ताठ्ष्री वो इतने गहरे पाने में उत्रा ही क्यों मैंने तो उसे अंधकार के इस अथा सागर में उतरने से रोकने के लिए कई प्रयत्न किये किन्तु मैं तुम्हारे प्रती अपना आभार प्रकट करता हूँ पुत्र कि तुमने अपनी बात अधूरी छोड़ दी तुम यह कहते कहते रुख गय थे कि तुमने तो अपना कर्तव पूरा कर लिया किन्तु मैं ही पिछड़ गया पर कभी कभी व्यक्ति अपनी विवश्टा को ही अपना कर्तव में समझने लगता है तुम्हारे दृष्टी कोड में मेरी भूल यही है पर याधा सत्य है आधा सत्य पूरा सत्य तो यह है कि उस द्यूत किड़ा में मैं भी लगातार दाव पर दाव लगाए जा रहा था मेरी अभिलाशा दाव पर लगी हुई थी कि कदाचित कदाचित युधिस्टिर अगला दाव जीत ही ले मैं जानता था कि शकुनी धूर्थ है फिर भी यदि युधिस्टिर वो दाव जीत लेता तो हस्तिनापुर के सर से शकुनी का शाब सदा सदा के लिए हट जाता सदा सदा के लिए हट जाता तुम्हारे अत्रिक्त थोड़ा या बहुत दोश सफी का है इसलिए मैं तुमसे प्रार्थ ना करता हूँ विदुर की हस्तिनापुर को बचा लो भरतवन्शाज लहू के जिस सागर के तक्त पर खड़ा हुआ है वो सागर बहुत कहरा है अथा है हमारे सारे जीवन मूल हमारी सारी परंपराएं डूब जाएंगी लहू के इस सागर की गर्त में इसे बचाने का प्रियत्न करो पुत्र इसे बचाने का प्रियत्न करो क्योंकि तुम भी इसी परंपरा का एक अंश हो जाओ और ध्रतराष्ट से कहो कि पांड़ों के बनवास तेरह में दिन को किसी विशेश पर इस्थितियों में तेरह में बरस के बराबर गिन रिया जाता है जाओ और यदि वो सोया हुआ हो तो उसे उठाओ उठाओ उसे और कहो कि वो पांडवों को वापस बुला ले परंतु यदि यदि दुरियोधन आपकी बात नमाने तो मैरे निष्टा यवराज के प्रति नहीं है विदुर्टा महराज के प्रति है यदि उसने महराज के आदेश का पालन नहीं किया तो मैं इसे राजत द्रौह मानूँगा और उसे कड़े से कड़ा दंड दूँगा मैं बड़ा हूँ ध्रित्राश्ट्र के साथ हट भी नहीं कर सकता पर तुम तो छोटे हो तुम्हें तो हट करने का अधिकार मिला हुआ है इसलिए जाहो पुत्र जाओ ओ, चाकर दृत्राश्च को सम्झाने का पुत्र, पुत्र, प्रेतन करो महाय बादा, महाबाला, O महाबाला